यहाँ पर मैं आपके सामने एक क्वेश्चन लेकर आने वाला हूँ। तो दोस्तों ये आपका क्वेश्चन है। अब दोस्तों यहाँ पर प्रोडक्ट की जो प्राइस है वो है टू एटी रुपीज़ पर KG, यानी कि दो सौ अस्सी रुपये किलो एक प्रोडक्ट की प्राइस है। अब यहाँ पर दोस्तों जो कस्टमर है वो दो तरीके से प्रोडक्ट को मांग सकती हैं। पहला कि वो 165 ग्राम मांग सकता है प्रोडक्ट और दूसरा वो 65 रुपीज़ का प्रोडक्ट मांग सकता है। अब यहाँ पर जो सेल्समैन है या रिटेलर है उसे ये फाइंड करना है कि मुझे 165 ग्राम्स के लिए कितने रुपए चार्ज करने हैं कस्टमर से, यानी मैं कितने रुपए लूँ कस्टमर से कि 165 ग्राम्स के लिए, और दूसरा कि 65 रुपीज़ के लिए मुझे कस्टमर को कितने ग्राम प्रोडक्ट देना है। तो ये दोस्तों ये दोनों फाइंड करने के लिए मैं आपको कैलकुलेटर में बताने वाला हूँ। बिल्कुल इजी सा है दोस्तों, इसमें कुछ हार्ड नहीं है। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला हम फर्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि है 165 ग्राम्स का। तो दोस्तों सबसे पहला स्टेप कि आपको यहाँ पर फाइंड क्या करना है। अब दोस्तों यहाँ पर 165 ग्राम्स वाले क्वेश्चन के अंदर हमें फाइंड करना है रुपीस, यानी कि हमें रुपीस फाइंड करना है। तो यहाँ पर रुपीस फाइंड करना है तो हमें प्रोडक्ट की प्राइस को इनपुट करना पड़ेगा, क्योंकि हमें फाइंड क्या करना है, रुपीस फाइंड करना है, तो हमें यहाँ पर प्रोडक्ट की प्राइस इनपुट करनी पड़ेगी। तो प्रोडक्ट की प्राइस क्या है दोस्तों, टू एटी रुपीज़, तो हम यहाँ पर दो सौ अस्सी रुपये इनपुट करेंगे। तो यहाँ हम इनपुट करते हैं दो सौ अस्सी रुपये। तो यहाँ पर हमने दो सौ अस्सी रुपये इनपुट कर दी हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए कि हमें 165 ग्राम्स प्रोडक्ट देना है, यानी कि हमें ग्राम्स के अंदर प्रोडक्ट देना है। अब देखिए ध्यान से देखिएगा, जो प्रोडक्ट की प्राइस है टू एटी रुपीज़ वो किलोग्राम की है। तो दोस्तों आपको पता है कि एक किलो के अंदर हज़ार ग्राम होते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक ग्राम की प्राइस निकालनी है। तो एक ग्राम की प्राइस निकालने के लिए आपको क्या करना है, आपको डिवाइड करना है वन थाउजेंड से। हम वन थाउजेंड से क्यों कर रहे हैं, क्योंकि एक किलो के अंदर हज़ार ग्राम होते हैं। तो हम डिवाइड बाई वन थाउजेंड करके इक्वल्स टू इनपुट करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारे पास प्राइस आई है जो कि है ज़ीरो पॉइंट टू एट, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है दोस्तों कि जो एक ग्राम प्रोडक्ट है ना, उसकी प्राइस है ज़ीरो पॉइंट टू एट रुपीज़। अब यहाँ पर कस्टमर ने कितने ग्राम प्रोडक्ट मांगा है, तो कस्टमर ने यहाँ पर 165 ग्राम प्रोडक्ट मांगा है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर मल्टीप्लाई करना है 165 से। जितने ग्राम प्रोडक्ट मांगेगा उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो यहाँ पर 165 मांगा है तो हम मल्टीप्लाई करेंगे 165 और यहाँ पर हम इक्वल्स टू इनपुट करेंगे। तो आइए करते हैं इक्वल्स टू साइन, तो हमने इक्वल्स टू साइन इनपुट किया। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे पास वैल्यू आई है 46.2। अब 20 पैसे तो आप ले नहीं सकते, तो हम यहाँ पर कस्टमर से कितने रुपए ले सकते हैं, 46 रुपये। तो यहाँ पर हमें दोस्तों पता चल गया है कि 165 ग्राम्स प्रोडक्ट के लिए हमें 46 रुपये कस्टमर से लेने हैं। तो इस तरीके से आप फर्स्ट स्टेप को निकाल सकते हैं। अब हम बात करते हैं दूसरे स्टेप्स की।
तो इसमें यहाँ पर हमें रुपीज़ सिक्सटी फाइव के अंदर कितने ग्राम करने हैं ये फाइंड करना है। तो हमें सबसे पहला स्टेप क्या हमें याद रखना है कि हमें क्या फाइंड करना है। तो हमें क्या फाइंड करना है दोस्तों, हमें ग्राम्स फाइंड करने हैं। तो दोस्तों आपको पता है वन किलो में थाउजेंड ग्राम होते हैं, तो यहाँ पर आपको इनपुट करना है वन थाउजेंड। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर कंपेयर, मैं आपको कंपैरिजन बताता हूँ कि ऊपर वाले में जब आपको फाइंड क्या करना था रुपीज़, तो हमने क्या इनपुट किया सबसे पहले प्रोडक्ट की प्राइस। अब दूसरे वाले में हमें इन, फाइंड क्या करना है ग्राम्स, तो हमने किलोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करके थाउजेंड इनपुट कर दिया। यानी कि फर्स्ट स्टेप हमें क्या करना है, जो हमें फाइंड करना है। तो हमें यहाँ ग्राम फाइंड करने हैं, तो यहाँ पर हमने वन थाउजेंड ग्राम इनपुट कर दिए हैं। अब यहाँ पर हमें ये देखना है कि हमें वन रुपये में कितने ग्राम मिलेंगे। तो यहाँ पर इसकी प्राइस टू एटी रुपीज़ है, तो हम यहाँ पर इसे डिवाइड करेंगे टू एटी रुपीज़ से। तो आइए करते हैं, हम डिवाइड करेंगे टू एटी रुपीज़ से। अब ये हमने क्यों किया है, हमने इसलिए किया है ताकि हम एक रुपये में कितने ग्राम प्रोडक्ट मिलेगा वो हम फाइंड कर सकें। तो हम इक्वल्स टू साइन इनपुट करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा थ्री पॉइंट फाइव सेवन। इसका मतलब ये है दोस्तों कि हमें एक रुपये के अंदर 3.57 ग्राम प्रोडक्ट मिलेगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर कस्टमर क्या मांग रहा है सिक्सटी फाइव रुपीज़ का, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको मल्टीप्लाई करना है सिक्सटी फाइव से। तो हम मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी फाइव से और हम इक्वल्स टू इनपुट करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों हमारे पास आंसर आता है two thirty two point one four. इसका मतलब ये है दोस्तों कि हमें सिक्सटी फाइव रुपीज़ के अंदर 232 ग्राम प्रोडक्ट कस्टमर को देना है। तो इस तरीके से आप बिल्कुल आसानी से ये निकाल सकते हैं, बिल्कुल आसानी से। छोटी सी ट्रिक है दोस्तों, ट्रिक तो क्या है दोस्तों, एक मेथड है बिल्कुल आसान सा, आप कैलकुलेटर की मदद से आसानी से कर सकते हैं। कुछ लोगों के मन में ये भी आ रहा होगा कि दोस्तों आजकल इलेक्ट्रॉनिक ऑटोमेटिक मशीन्स आने लगी है जिसमें हम डायरेक्टली ये फाइंड कर सकते हैं, लेकिन मेरा मानना ये है दोस्तों आपको इसे प्रैक्टिकली करना आना ज़रूर चाहिए, क्योंकि नॉलेज आपको इस बारे में होनी चाहिए। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। अगली वीडियो जल्द ही आपके सामने आएगी, तब तक के लिए धन्यवाद।